EXAMINATION 27। आज के सेशन में हम पढ़ेंगे साझेदारी या Partnership. इससे पहले हमने अनुपात और समानुपात पढ़ा था। साझेदारी में भी अनुपात और समानुपात से रिलेटेड ही क्वेश्चन पढ़ते हैं। साझेदारी होता क्या है? साझेदारी में दोस्तों दो व्यक्तियों द्वारा राशि लगा के वर्ष के अंत में लाभ का बंटवारा किया जाता है। साझेदारी में चार तरह के क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों, एक, दो, तीन और ये चार। हम चारों टाइप को समझेंगे। चलिए पहले नंबर एक को समझ लेते हैं। पहले टाइप में दोस्तों दो व्यक्ति राशि कितने लगा रहे हैं, एक व्यक्ति सौ रुपये लगा रहा है, दूसरी दो सौ रुपये लगा रहा है। समान समय के लिए बारह महीने के लिए लगा रहा है, ये भी बारह महीने के लिए लगा रहा है। तो क्या होता है दोस्तों, जब समय समान हो तो लाभ का बंटवारा लगाई गई राशि के अनुपात में होता है, समय को नहीं लिखते। जब समय समान हो तो समय को नहीं लिखते, लाभ का बंटवारा लगाई गई राशि के अनुपात में होता है। यहाँ देखिए दोस्तों, सौ अनुपात दो सौ, जीरो से जीरो कट गया, एक अनुपात दो, लाभ का बंटवारा एक अनुपात दो के अनुपात में होगा। सेकेंड टाइम में देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे दोनों व्यक्ति समान राशि लगा रहे हैं, सौ सौ रुपये लगा रहे हैं, लेकिन एक लगा रहा है छः महीने के लिए और एक लगा रहा है आठ महीने के लिए। तो हमें क्या समझ आ रहा है, यहाँ पे राशि तो समान है लेकिन समय अलग अलग है। तो लाभ का बंटवारा दोस्तों समय के अनुपात में होगा, छः अनुपात आठ, दो से तीन बार और दो से चार बार कट जाता है। तो लाभ का बंटवारा तीन अनुपात चार के अनुपात में होगा दोस्तों। यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ समय समान था तो राशि अलग अलग थी, यहाँ पे राशि समान है तो समय अलग अलग है। तीसरे टाइप के क्वेश्चन में दोस्तों लगाई गई राशि भी अलग अलग है, ये सौ लगा रहा है, दो सौ लगा रहा है और समय भी अलग अलग है। तो लाभ का बंटवारा किस अनुपात में होगा, ये देखिए दोस्तों, जीरो से जीरो कट गया, चार एकम चार अनुपात छः दूनी बारह, ये देखिए एक और चार से तीन बार, लाभ का बंटवारा एक अनुपात तीन के अनुपात में होगा दोस्तों। चौथा टाइप होता है दोस्तों सक्रिय साझेदार। सक्रिय साझेदार होता क्या है दोस्तों, जैसे दो ये, ये दो व्यक्ति व्यापार आरंभ कर रहे हैं और इस व्यक्ति के पास यानी कि अतिरिक्त काम है, यानी कि वो व्यापार में अच्छे से ध्यान नहीं दे सकता, और यह व्यक्ति व्यापार में ठीक तरीके से ध्यान देता है। या यूं कहें दोस्तों, ये व्यक्ति राशि तो लगा देता है लेकिन पूरा कार्य ये दूसरा व्यक्ति करता है। यानी कि जो व्यक्ति व्यापार में सक्रिय होता है, व्यापार को ग्रो कराने के लिए मेहनत करता है, उसे कुछ मेहनताना देना पड़ता है। जैसे कि व्यापार में शुद्ध लाभ एक हज़ार हो रहा है दोस्तों, एक हज़ार में से पहले ही तय कर लिया जाता है कि सौ रुपये मेहनताना सक्रिय साझेदार को दिया जाएगा।
तो लाभ का बंटवारा कैसे होगा दोस्तों? ये देखिए, जीरो से जीरो कट गए, एक अनुपात दो, टोटल कितने हो गए? तीन। अब दोस्तों शुद्ध लाभ पता कर लिया जाता है। तो व्यापार के अंत में दोस्तों एक हज़ार का लाभ हो रहा है, उसमें से सौ रुपये मेहनताना को घटा देते हैं, तो कितने बचे दोस्तों? नौ सौ। तो दोस्तों तीन नौ सौ के, तो एक कितने का होगा? तीन से भाग दे दीजिए, तीन सौ का। तो लाभ का बंटवारा इस तीन सौ पे होगा दोस्तों। चलिए अब क्वेश्चंस को हल करते हैं। ये रहा क्वेश्चन दोस्तों। तीन साझेदारों ए, बी तथा सी ने क्रमशः चालीस हज़ार रुपये, अड़तीस हज़ार रुपये तथा बयालीस हज़ार रुपये लगाकर एक व्यापार आरंभ किया। एक वर्ष के अंत में पचपन हज़ार दो सौ के कुल लाभ में प्रत्येक का लाभांश ज्ञात कीजिए। एक वर्ष के, यहाँ पे दो देखिए दोस्तों, एक वर्ष के अंत में बोल रहा है, यानी कि व्यापार कितने महीने चला? बारह महीने चला, और लाभ कितना हुआ? पचपन हज़ार दो सौ। तो चलिए हल करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ए, बी और सी कितनी कितनी राशि लगा रहे हैं? ए चालीस हज़ार लगा रहा है, बी अड़तीस हज़ार लगा रहा है और सी लगा रहा है बयालीस हज़ार। दोस्तों मैंने इससे पहले आपको बताया था समय समान हो, यहाँ पे बोल देखिए एक वर्ष के अंत में बोल रहा है, यानी कि बारह महीने सभी ने बारह महीने राशि लगाई है, तो समय समान है सभी के लिए। तो लाभ का बंटवारा किसके अनुपात में होगा? लगाई गई राशि के अनुपात में होगा। और समय को नहीं लिखेंगे दोस्तों हम, समान समय होने पर समय को नहीं लिखते, लाभ का बंटवारा राशि के अनुपात में होता है। ये देखिए दोस्तों, तीन जीरो से तीन जीरो काट देते हैं, और ये चालीस दो से कितने बार कट जाता है दोस्तों? बीस बार कट जाता है। अड़तीस कितने बार कट जाएगा? उन्नीस बार कट जाएगा। और बयालीस इक्कीस बार। सभी को जोड़ देते हैं तो कितना हो जाता है? बीस, उन्नीस और इक्कीस, ये हो जाता है दोस्तों साठ ए, ए मान लेते हैं दोस्तों। और लाभ कितना हो रहा है पूरा? पचपन हज़ार दो सौ। ये देखिए दोस्तों, जीरो से जीरो कट गया, ये छः से बानवे बार कट जाता है, छः से पाँच सौ बावन बानवे बार कट जाता है, और एक जीरो दोस्तों, तो ए का मान कितना आ जाएगा? नौ सौ बीस आ जाएगा। तो हमसे पूछा है वर्ष के अंत में प्रत्येक का लाभांश, यानी कि ए बी सी को कितना लाभ हुआ, तो ए का लाभ कित कैसे निकालेंगे दोस्तों?
नौ सौ बीस गुणित ए का कितना है, बीस अनुपात है, तो बीस से कर देते हैं गुणा, तो कितना आ जाएगा दोस्तों, ये हो जाता है दोस्तों अठारह हज़ार चार सौ। अब बी का भाग कैसे ज्ञात करेंगे, ठीक इसी प्रकार नौ सौ बीस का गुणा कितने से कर देंगे, उन्नीस से कर देंगे, तो ये आ जाएगा दोस्तों सत्रह हज़ार चार सौ अस्सी हो जाता है ये के लिए। नौ सौ बीस का गुणा किससे कर देंगे, इक्कीस से कर देंगे, तो कितना आ जाता है ये उन्नीस हज़ार तीन सौ बीस आ जाता है। तो ए का लाभ कितना हो गया अठारह हज़ार चार सौ, बी का हो गया सत्रह हज़ार चार सौ अस्सी और सी का आ गया उन्नीस हज़ार तीन सौ बीस। तो अगला क्वेश्चन करते हैं दोस्तों। संजू ने चालीस हज़ार लगाकर एक व्यापार आरंभ किया। आठ माह बाद राजू भी उतनी ही पूंजी लगाकर साझेदार बन गया। तो वर्ष के अंत में बारह हज़ार के कुल लाभ में राजू का लाभ कितना है? तो देखिए दोस्तों, संजू ने चालीस हज़ार लगाकर व्यापार आरंभ किया। आठ माह बाद राजू भी उतनी ही पूंजी लगाकर, उतनी बोले तो चालीस हज़ार लगाकर साझेदार बन गया। वर्ष के अंत में बारह हज़ार कुल लाभ होता है, तो राजू का लाभ कितना है ये ज्ञात करना है हमें। तो चलिए हल करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, संजू चालीस हज़ार लगा रहा है और राजू भी उतनी ही राशि लगा रहा है, यानी कि चालीस हज़ार लगा रहा है। लगाई गई राशि समान है, इसलिए लाभ का बंटवारा समय के अनुपात में होगा। संजू राशि लगाता है कितने, बारह महीने के लिए, और राजू आठ माह बाद, राजू भी आठ माह, बारह में से आठ घटा दो दोस्तों। तो दोस्तों राजू आठ माह बाद राशि लगा रहा है और व्यापार कितना चल रहा है, बारह महीना, तो बारह में से आठ घटा दो तो चार महीने आ जाते हैं। चार महीने के लिए वो राशि लगा रहा है। बारह और चार कितने हो जाते हैं दोस्तों, सोलह हो जाते हैं। सोलह ये मान लेते हैं अपन। और लाभ, टोटल लाभ कितना हो रहा है, बारह हज़ार। सोलह से बारह हज़ार कितने बार कट जाता है दोस्तों, सात सौ पचास बार कट जाता है। तो एक बराबर क्या आ जाएगा, सात सौ पचास आ जाएगा। तो क्या करेंगे दोस्तों, सात सौ पचास का गुणा चार से कर रहे कर देंगे, क्योंकि राजू चार महीने के लिए राशि लगा रहा है। सात सौ पचास गुणी चार कितना हो जाएगा, तीन हज़ार। तो राजू को कितना लाभ मिलेगा? तीन हज़ार रुपये लाभ मिलेगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। मिथिलेश ने अड़तालीस हज़ार निवेश करके एक व्यापार आरंभ किया। सात माह बाद छप्पन हज़ार की पूंजी लगाकर विद्या भी इस व्यापार में साझेदार हो गई। वर्षांत यानी कि एक वर्ष की बात हो रही है, वर्षांत में कुल पाँच हज़ार आठ सौ पचासी के लाभ में से विद्या को कितना धन मिलेगा? तो चलिए हल करते हैं। तो मिथिलेश कितनी राशि लगा रहे हैं दोस्तों? अड़तालीस हज़ार रुपये लगा रहा है। कितने महीने के लिए? बारह महीने के लिए। वर्षांत की बात हो रही है, वर्षांत बोल रहा है क्वेश्चन में, यानी कि एक वर्ष में बारह महीने होते हैं वर्ष के अंत में। और विद्या कितनी राशि लगा रही है? छप्पन हज़ार रुपये। सात महीने बाद बोल रहा है, तो बारह में से सात घटा दो, कितने बचे दोस्तों? पाँच महीने, यानी कि पाँच महीने के लिए वो राशि लगा रही है, तो पाँच से गुणा कर देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, जीरो से जीरो कट गए, चार से बारह बार कट गया और ये चार से चौदह बार कट गया, तो बारह गुणित ये बारह बचा और ये पाँच। फिर दो से कट रहा है, देखो दोस्तों, दो से छः बार कट गया और ये दो से सात बार कट गया। बारह गुणित छः कितना हो गया? बहत्तर हो गया। और सात गुणित पाँच कितना हो गया? पैंतीस हो गया। बहत्तर और पैंतीस कितना हो गया? एक सौ सात हो गया। एक सौ सात ही मान लेते हैं हम। और वर्ष के अंत में कितने का लाभ हो रहा है? पाँच हज़ार आठ सौ पचासी का। एक सौ सात से पाँच हज़ार आठ सौ पचासी पचपन बार कट जाता है, तो ए बराबर क्या आ जाएगा? पचपन आ जाएगा। ए बराबर पचपन आ जाएगा। तो हमें क्या ज्ञात करना है? विधा को कितना धन मिला ये ज्ञात करना है। तो क्या करेंगे दोस्तों, पचपन का गुणा एक सौ सात से कर देंगे, तो ये हो जाता है उन्नीस सौ पच्चीस। उन्नीस सौ पच्चीस रुपये लाभ मिलेगा विद्या को।
क्वेश्चन दोस्तों, तीन ग्वाले ए बी सी मिलकर एक चारागाह पाँच हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये में किराए पर लेते हैं। इसमें ए अपनी अठारह गाय चार महीने चराता है, बी अपनी सोलह गाय छः महीने चराता है तथा सी अपनी चौदह गाय नौ महीने चराता है। प्रत्येक को कितनी कितना किराया देना पड़ेगा? देखिए ए बी सी मिलकर एक चारागाह कितने में खरीदते हैं? पाँच हज़ार आठ सौ अस्सी में किराए पे लेते हैं। ये अपनी अठारह गाय चार महीने चराता है, बी सोलह गाय छः महीने चराता है और सी चौदह गाय नौ महीने चराता है। तो चलिए हल करते हैं इसे। तो ये देखिए दोस्तों, ए बी और सी। ए अठारह गाय चार महीने चराता है और बी सोलह गाय छः महीने चलाता है, सोलह गाय छः महीने चराता है और सी चौदह गाय नौ महीने चराता है। तो गुणा कर लेते हैं दोस्तों, अठारह गुणी चार कितना हो जाएगा? बहत्तर हो जाता है। सोलह गुणी छः, सोलह गुणी छः छियानवे हो जाएगा और चौदह गुणित नौ होता है एक सौ छब्बीस। ये देखो दोस्तों, छः से बारह बार कट गया ये, ये छः से सोलह बार कट गया और एक सौ छब्बीस छः से इक्कीस बार कट गया। तीनों को जोड़ लेते हैं दोस्तों, बारह सोलह और इक्कीस कितना हो गया? ये हो गया उनचास। उनचास ए मान लेते हैं हम, टोटल हो जाता है उनचास और हम इसे उनचास ए मान लेते हैं। और कितने में किराए में लेते हैं दोस्तों चारा का? पाँच हज़ार आठ सौ अस्सी में किराए में लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, उनचास से पाँच हज़ार आठ सौ अस्सी कितने बार कट जाता है? एक सौ बीस बार कट जाता है। तो ए बराबर कितना आ गया? एक सौ बीस आ गया। तो हमें क्या ज्ञात करना है? ए बी और सी को कितना कितना किराया देना पड़ेगा ये ज्ञात करना है। तो ए का किराया निकालने के लिए एक सौ बीस में बारह का गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों? ये हो जाएगा एक हज़ार चार सौ चालीस हो जाएगा। अब बी का किराया निकालने के लिए एक सौ बीस में सोलह का गुणा कर देते हैं तो कितना हो जाएगा ये? एक हज़ार नौ सौ बीस हो जाएगा।
अब सी का किराया निकालने के लिए 120 में 21 का गुणा कर देते हैं तो ये हो जाता है 2520। तो ए को कितना किराया देना पड़ेगा? ए को देना पड़ेगा 1440, बी को कितना देना पड़ेगा? 1920 देना पड़ेगा और सी को 2520 रुपये किराया देना पड़ेगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। ये रहा क्वेश्चन दोस्तों, ए बी सी मिलकर एक व्यापार आरंभ करते हैं। आरंभ में इनकी पूंजियां एक बटे दो अनुपात, एक बटे तीन अनुपात, एक बटे पाँच अनु, के अनुपात में है। चारा, चार माह बाद बी अपनी आधी पूंजी निकाल लेता है। वर्ष के अंत में इकतालीस हज़ार पाँच सौ के कुल लाभ में से सी का भाग ज्ञात कीजिए। ये देखिए दोस्तों, चार माह बाद बी अपनी आधी पूंजी निकाल लेता है। तो चलिए हल करते हैं इसे। तो ये देखो दोस्तों, ए बी और सी किस अनुपात में पूंजी लगाते हैं? एक बटे दो अनुपात, एक बटे तीन अनुपात और एक बटे पाँच। दोस्तों अनुपात कभी भी बटे में नहीं होता, तो इसे रियल वैल्यू में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे? ऐसी छोटी सी छोटी संख्या जिसमें पाँच का, तीन का और दो का भाग चल जाए, कौन सी होगी वो? तो वो राशि क्या होगी दोस्तों? तीस होगी। तीस होगी, जो पाँच से भी विभाजित हो जाती है, तीन से भी विभाजित होती है और दो से भी विभाजित हो जाती है। तो अब क्या करेंगे दोस्तों, सबके अंश में तीस का गुणा कर देंगे तो क्या हो जाएगा? तीस बटे दो अनुपात तीस बटे तीन और ये हो जाएगा तीस बटे पाँच। देखिए दोस्तों, ये कितने बार कट गई? पंद्रह बार कट गया, ये दस बार कट गया, तीन से तीस, पाँच से तीस कितने बार कट जाता है? छः बार कट जाता है। ये देखिए दोस्तों, ये रियल वैल्यू आ गई। इस अनुपात में ए बी सी ने पूंजी लगाई पंद्रह अनुपात दस अनुपात छः अनुपात में। ए ने पूंजी कितने समय के लिए लगाई दोस्तों? बारह महीने के लिए लगाई। और बी ने, यहाँ पे बोल रहा है दोस्तों, देखिए चार माह बाद बी ने अपनी आधी पूंजी निकाल लेता है। चार माह बाद बी अपनी आधी पूंजी निकाल लेता है, तो क्या हो जाएगा दोस्तों? दस गुणी चार हो जाएगा।
चार माह तक तो दोस्तों पूरी पूंजी चलती है उसकी, चार माह के बाद आधी पूंजी कर देता है वो, तो दस का आधा कितना हो जाएगा? पाँच हो जाएगा। और बारह में से चार चले गए, कितने बचे दोस्तों? आठ बचे। और सी कितने महीने के लिए लगा रहा है? बारह महीने के लिए लगा रहा है सी। तो अब इनको कैलकुलेट कर लेते हैं दोस्तों। पंद्रह गुणित बारह कितना हो जाता है दोस्तों? ये हो जाएगा एक सौ अस्सी। यहाँ देखिए दोस्तों दस गुणित चार कितना हो गया? चालीस, और पाँच गुणित चार आठ, ये भी चालीस हो जाएगा। चालीस और चालीस कितना हो गया? अस्सी हो गया। और बारह गुणित छः कितना हो जाता है? बहत्तर हो जाता है। ये देखिए चार से एक सौ अस्सी पैंतालीस बार कट जाता है, अस्सी बीस बार कट जाता है और बहत्तर अठारह बार कट जाता है। तो देखिए दोस्तों पैंतालीस बीस और अठारह कितने हो गए? ये हो जाते हैं तिरासी। हम इसे तिरासी ए मान लेते हैं। बराबर कितने का लाभ हो रहा है वर्ष के अंत में? इकतालीस हज़ार पाँच सौ का। ये देखिए तिरासी से काट देते हैं इसे, तो ए बराबर क्या आ जाएगा? ये पाँच सौ बार कट जाता है, तो ए बराबर आ जाएगा पाँच सौ। तो हमें पूछा है कुल लाभ में से सी का लाभ ज्ञात कीजिए। तो चलिए सी का लाभ पता करते हैं। तो सी का लाभ कैसे करेंगे? पाँच सौ गुणित अठारह कर देंगे, क्योंकि ये सी की वैल्यू है, ये ए की है, ये बी की है और ये सी की वैल्यू है, तो अठारह कर देते हैं। तो कितना आ जाता है दोस्तों? नौ हज़ार आ जाता है। तो सी का लाभ कितना होगा? नौ हज़ार। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम Partnership का पार्ट सेकंड देखेंगे। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड कमेंट कीजिएगा। Thank you for watching दोस्तों।